मित्रों, पाँच आम के पत्ते और पाँच दिनों के अंदर किस्मत बदल जाएगी, हाथों की लकीरें बदल जाएगी और आप मालामाल बन जाएँगे। आज मैं आपको बताता हूँ आम के पत्तों का चमत्कारी उपाय। ध्यान से देखना, एक ऐसा गुप्त उपाय है जो किसी भी व्यक्ति को रंग से राजा बना सकता है। सबसे पहले बता देता हूँ मैं, आम के पत्तों का उपयोग प्रत्येक देवी देवताओं की पूजा में किया जाता है। चाहे कोई से भी देवी देवता है, अगर उनकी पूजा करना है तो सबसे पहले आपको आम के पत्ते चाहिए चाहिए। अब आपको करना क्या है, आम के पेड़ से पाँच पत्ते तोड़ लाना है। कितने पत्ते तोड़ लाना है? पाँच पत्ते आपको तोड़ के लाना है, उन्हें घर पर लाना है। जहाँ पर आपका भगवान का मंदिर है वहाँ पर आपको जाना है। आम के पत्ते को हाथ के अंदर ऐसे बिछा लेना है, पाँचों पत्तों को। जो आपके भगवान है उनके मंदिर के सामने खड़े होना है, एक मंत्र का जाप करना है, ओम हिम क्लीम माता महालक्ष्मी धन देही देही नमः स्वाहा। इस मंत्र का इक्यावन बार जाप करना है। ध्यान से सुनिएगा, इस मंत्र का इक्यावन बार जाप करना है। और अभिमंत्रित किए गए जो आम के पत्ते हैं, कितने पत्ते हैं अपने पास? पाँच पत्ते हैं। तो उनको करना क्या है, एक पत्ते को रखना है आपको अपनी तिजोरी में। कहाँ पे रखना है? जहाँ पर आप धन पैसा रखते हैं। दूसरे पत्ते को रखना है आपको अपने पर्स में, जहाँ पर आप पैसे रखते हैं। तीसरे पत्ते को अपने मुख्य दरवाजे पर लटकाना है, जहाँ पर आपका मुख्य दरवाजा है। जो चौथा पत्ता है उसको आपको आपके भगवान के मंदिर में रखना है और जो आपका पांचवा पत्ता है उसको आपको रसोई घर में रख देना है। जब तक ये पत्ते आपके पास है, पैसा चुंबक की भांति खींचा हुआ चला आएगा। इस टोटके का उपयोग करने के बाद ही अचानक कुछ ही दिनों में आपको बहुत ही बड़ी धन प्राप्ति होगी, जो आपकी किस्मत को बदल देगी, हाथों की लकीरों को बदल देगी और आपको मालामाल बना देगी। जब तक ये पत्ता आपके पर्स में है, आपकी तिजोरी में है, कर्ज आपके ऊपर नहीं चढ़ पाएगा। कोई सा भी कर्ज है उतर जाएगा। इतना अद्भुत उपाय है, पैसा चुंबक की भांति खींचा हुआ चला आएगा। एक बार उपयोग कीजिए, लाभ लीजिए।